हाई वेल्कों तो मैस्टानल इस बीए में सॉल्व करेंगे क्वेशन नबर टू सो दाट इच अब फाल्विंग नंबर्स इज अ पर्फेक्ट स्क्वेर आल्सो फाइंड दा नंबर हूज स्क्वेर इस गिवन नंबर इन इच केस तो हमें यह पहले सो करना है कि यह जो नंबर्स आ है वो क्या है perfect squares उसके बाद हमें वह भी नबर बताना है कि यह जो squares है perfect squares है तो किस नंबरं के perfect squares है ठीक है ओक्शे में तो इसको हम solve करता है solution तो पहला है हम solve करता है first given number जो है है 1156 1156 पहले हम क्या करता है कि इसका प्राइम करते हैं ठीक है तो 1156 का करते हैं प्राइम देखें यहां पर यूनिट प्लसफर क्या आए 6 है न यह टू से इसको डिवाड़ करते हैं तो फ़जा 10 वन बचा यहां पर 15 हो गया यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर 289 आ गया अब 289 जो है किसी भी प्राइम निम्मर से नहीं कटेगा बलकि केवल वह 17 से कटेगा और 17 से जाएंगे 17 से 17 टामस में जाता है और 17 से फिर से लिए याएंगे तो वन टामस हो जाएगा मतब फाइनली हमारा मिल गया कि we have we have one one five six is equal to मिल गया हमें two multiplied by two into 17 multiplied by 17 अब यहां पर क्या बन रहा है कि जो भी factors हैं उनका पेर बन जा रहा है therefore this is a perfect square तो since लिसकते हैं means factors of one one five six are in pairs are in pairs therefore one one five six is a perfect square यह तो हमारा पहला आंसर हो गया हमने जो शो कर दिया कि यह two five деся हैं हमें हमें इसका सेकेंग असर मिल लिखना है कि किस नंबर का wait है उसकी लिए का करना पड़ेगा कि हमें यह यह जो लाइन है यहां पर लिखायों मैं इसका उसका यूज करना पड़ेगा है तो since हम यह जानर चुके हैं कि one five six जो है वह इक्वाल है 2 into 2 into 17 into 17 के यहां पर हम लिख सकते हैं इसको दिएकर 2 2 का 2 का square लिख सकते हैं into यह लिख सकते हैं 17 का square ठीक है अब यहां पर ध्रहान देजेगार यह यदि हम ऐसा लहता है a to the power m रहता है into b to the power m रहता है तो क्या करते हैं हम a और b को multiply करके a into b को multiply करके whole power में लिख लेते हैं m यही formula हम लगाएंगे exponent का यहाँ पर तो हम लिख सकते हैं 2 into 17 का power 2 means 17 to 34 34 का क्या हो जागा square तो यहीं सद्दीख रहा है कि यह जो number है 1156 यह 34 का square है तो हैंस पहले वाले केस में मतलब 1156 का यह जो number होगा answer होगा वो 34 होगा हैंस लिख सकते हैं कि 1156 is the square of is the square of 34 this is your answer for the first case तो अब चलते हैं second वाला solve करने हैं यहाँ पर 2025 का means 2025 तो यहाँ पर मैं इसको erase करूँगा आप यदि यह note करना चाहते हैं तो note कर लीजिए मैं इसको erase करने वाला हूँ ओके तो हम यहाँ पर कर लेते हैं erase अब करते हैं second यहाँ पर second question है आपका 2025 तो हम पहले करेंगे प्राइम इसका और लिख रहते हैं 2025 देखें हाँ पर इसके यूनिट स्पर क्या है 5 है तो यह फाइव से कैंसे लाट हो जाएगा यह फाइव से लाट हो गया टू में नहीं जापाएगा 5 से तो 0 बढ़ाएंगे और 25 मिले जाएंगे तो 55 25 अब यहां 5 से फिर से जाएगा क्योंकि 5 यूनिट स्पर है 5 एड़ जा 40 और 5 बन जा 5 अब ही 81 आ गया 81 तो पता ही आपको कि किसका यह फेक्टर है 9 का है 9-9 जा 81 फिर यह बद्धा 9 बन जा 9 अब यहां बताई सकते हैं कि 5 का प्र बन रहा है और 9 का प्र बन रहा है यह फिर 9 को देक्टराइज करके लिखेंगे तब भी बंजाएगा पेर्स मतलब कि हम लिषकते है लिसकते हैं यहां पर so 2025 is equal to 5 multiplied by 5 multiplied by 9 का लिसकते हैं हम लोग 3 multiplied by 3 और यह वालो जो 9 है उसको लिसकते हैं 3 multiplied by 3 यहां पर हम देख पा रहे हैं कि 5 3 और 3 का यहां पेर बन रहा है तो clearly हमें लिखने की ज़्याद जोड़ नहीं है लिख सकते हैं आपर कि clearly 2025 is a perfect perfect square ठीक है अब हमें वह number find करना है कि वह किस number का perfect square है तो उसको find करने के लिए जो पेर बन रहा है उसमें से एक एक number ले लेंगे हम तो वह number मिल जाएगा ठीक है आल्सो 2025 is square of इसमें से एक number ले लिजे square of 5 into इसमें से एक number ले लिजे 3 और इस pair में से एक number ले लिजे 3 का तो इसी number का क्या होगा यह square होगा तो मत्रप्लाई करें नित्या में लेगा फाइफ से फिफ्टीन थ्रिजा 45 मिन्स 45 का जो है 22,025 जो है square है यह हो गया answer इसका तो मैं इसको भी लिजे चरूँगा आप वीडियो को pause करके नूट कर सकते हैं यदि चाहते हैं नूट करना तो यह हो गया question number two अब चलते है question number three पर मतलब कि इसी part में question number third part आपका यहां पर दिया हुआ है one four one four six four one पहले करते हैं इसका factorization one four six four one यहां पर दिखें यह आप चेक करेंगे तो two से नहीं कटेगा यह क्योंकि इस पर even number नहीं है three से नहीं कटेगा क्योंकि add करने पर कोई भी ऐसा number नहीं से add कर लेते हैं यहां पर four one five five six eleven eleven four fifteen fifteen one sixteen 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 number आ रहा है जोड़ने पर add करने पर और वो जो है three से नहीं कट पाएगा इसका मतलब कि यह three से भी divide नहीं हो पाएगा four four से तो कहोगा ही नहीं six से भी नहीं हो पाएगा seven से भी नहीं होगा क्योंकि आप चेक करेंगा seven nine seven eight नहीं होगा और eleven से होगा यह हो और eleven से चेकरने के लिए क्या करना पढ़ता है कि हमें add places को मतलब और 4th place वाला तो 4 4 8 हो जाएगा और मैनस करेंगो देखिए कट की 0 हो गया इसका मतलब कि यह जो कटेगा वो 11 से कटेगा ठीक है तो 11 से कटेगा तो हम इसको पहले 11 से ले जाएगे तो 11 से 14 मिल जाता है 11 हो जाए 11 कितना बचा 3 बचा यहां लिख लेता है 3 36 हो गया तो 11 3 जा 33 फिर यहां पर 3 बचेगा 34 हो जाएगा अब 11 3 जा 33 कितना बचा फिर 1 बचा 1 आगर रखेंगे 11 बचा तो 11 जाएगा 11 अब यह फिर से कटेगा 11 से ठीक है क्योंकि 11 जा 11 यहां क्या बचेगा 2 बचेगा 23 हो जाएगा और 11 2 जा 22 फिर बचेगा 1 11 हो गया और 11 वंजा 11 और इसका तो पता ही है कि 11 11 जा होता है 121 और 11 जा 11 हो जाएगा तो हमारा जो मिल गया हमें since so मिल गया हमें 14,641 is equal to 11 multiplied by 11 multiplied by 11 multiplied by 11 यहां पर आपको लिखना पड़ेगा clearly 14641 is a perfect square यह perfect square क्यों होगा क्योंकि यहां पेर बन रहा है यहां पर फिर लिखना पड़ेगा कि यह किस का मतलब किस नंबर का perfect square है तो लिखना होगा कि 14641 is the square of square of इसमें से यह पेर बना हुआ है ना इसमें से एक नंबर ले लिजे means एक नंबर इस पेर से ले लिजे 11 into इसमें से एक पेर ले लिजे 11 means यह जो है 100 यह मिलेगा 121 का 11 11 क्या होता है 121 होता है यह आंसर होगा इसका थर्ड का अब चलते हैं सॉल्फ करते हैं फोर्थ वन इसको हम इरेज कर लेते हैं ओके आपके पास है फोर्थ ओके तो अब हमारे पास है इसका हम पहले करेंगे प्राइम फ्रेक्टराजिशन तो मिलेगा हमें कि यहां पर 4761 तो यह थ्री से कैंसे लट हो जाएगा पहले थ्री से लिजाते हैं क्योंकि आइड़ करने पर क्या आएगा 18 आएगा 47 हो जाएगा 11 11 6 17 17 1 18 तो थ्री से कैंसे लट हो गया थ्री यहां बचे का एक 17 हो गया और 35 जा 15 टू बचे का 26 टू बचे का 26 टू एड़ जा 24 एड़ टू बचे का 21 आप यहां पर नंबर है जो यह भी थ्री से कट जाएगा 35 जा 15 एड़ 22 जा 6 एड़ टू बचा 27 एड़ टू बचा 27 आज 3 नंबर है यहां 4 से भी नहीं कटेगा 5 से नहीं कटेगा 6, 7, 8, 9, 10, 11 चेक कर लेंगे बिलकूर नहीं कटेगा 13 से भी कटेगा देखे आप चेक करते जाएंगे जब तक कि यह कटना जाए ठीक है और आप यह पा कि 21 से भी नहीं कटेगा और 22 से भी कटेगा 23 से खटेगा 23 से भीज़ेंगे 529 में इसे हम यहां आपको डिवाड़ी करते हैं इसमें तो 2 बर जाएगा 2 3 जा 6 and 2 2 जा 4 यहां में लेगा आपको 12 में से 6 जाएगा 6 बचेगा और यह 9 और यहां पर 3 बजाएगा 3 3 जा 9 and 3 2 जा 6 means के सिरट हो गया means 23 से 23 बर में जाएगा 23 का स्क्वेर यह है तो कभी कभी क्या होता है कि नंबर बहुत बड़ा हो जाता है तो आपको मटिपलाई करते वेच चेक करते जाना है जब तक कि वो डिवाइड पूर्दे सा ना हो जाए तो यह मतलब लंबा प्रासेस हो चकता है या फिर आप याद कर लिजिए जब भी क्विशन आता है कि इसका स्क्यार इतना ही होता है 30 तक स्क्यार याद कर लिजिए और रिवर टर्टी के बाद यह आता है तब तो आपको डिवाइड करना ही पड़एगा तो यह आगया 23 से एक बार को रहेंगे यह मिल जागा यहां पियर बंगा है हमारा तो यह जो 47 6 1 है वहां एक परफेक स्क्वेर है means हम का सकते हैं कि 4761 भुली सकते हैं 69 का स्क्वेर ओके तो होब कि आगया होगा यह कि second question कैसे करेंगे और यदि आपको अच्छा लगा तो like कर दिजिए तो share करिए और कोई बीडियाट होता है तो comment box आपके लिए thank you so much bye